दोस्तों इस वीडियो में पाई नेटवर की कोर टीम में जो कहा है उसको आसान भासा में समझाने का प्रयातन रहेगा तो सांती से इसको पूरा सुने ताकि अगर आप पाई का माइनिंग कर रहे हैं तो इसकी असली वैलिउ समझ पाएं जो लोग नहीं जानते के पाई नेट यह वीडियो पाई एपस प्लेटफोर्म के बारे में हैं आए देखें कि हमें एपस प्लेटफोर्म की आवश्यक्ता क्यों है दुसरे चरण का लक्ष पाई नेटवर की स्ट्रेटेजी की चर्चा करते हुए पाई की वैल्यू का निर्मान करना था समय के साथ इसकी वैल्य दुनिया में पाई नेटर की उप्योगिता बढ़ाने के लिए कुछ नई अप्लिकेशन बनाने की आवशक्ता है लोगों को बड़े पेमाने पर उत्पादनों के आदान प्रदान के लिए पाई खर्च करने में सक्षम बनाना है चाहे वो एंटरटेन्मेंट हो या गुड्स प्लैटफर्म के माध्यम से पाई के एकनोमी विकास को डिसेंटरलाइज करना है उधारन के लिए यदि पाई लिंदिन की सुविधा और स्केल को बढ़ाने के लिए अगर पाई मार्केट प्लेस की जरुरत है तो दुनिया की कोई भी कॉम्मिनिटी या कमपनी बाजारों क की जरुरत के हिसाब से अलग-अलग पाई एप बना सकते हैं जो दुनिया के देश और बासाओं के अनुसार बिन्न बिन्न हो सकते हैं जो गंपनिया पहले से e-commerce, logistics, supply chains, gaming, real estate और financial service में अपना स्थान मजबूत कर चुकी है उनको पाई ब्लॉक्चेन या पाई के प्लेटफ केवल कुछ main-main pie app बनाएगी जो pie के vision और pie की community बढ़ाने में सबसे जरूरी है डी-centralized application के third party developers अपनी अपनी अप को pie के ecosystem में जोडने के लिए बहुत उस्साइथ हैं क्योंकि crypto space में pie network के विचार और दुनिया में बढ़ती हुई pie community यानि pioneers की संख्या को देखकर आकरसित हु तो apps platform कैसा दिखेगा? Apps platform third party developers को ऐसे application बनाने की अनुमति देगा जो pie का उपयोग करके सुरक्सित और आसान लेंदिन की सुविधा प्रदान करते हैं. Apps platform में दोनों apps सामिल हो सकते हैं. एक है जो pie network के बीतर बनाए गए हैं जिन है pie app कहा जाता है और दूसरे है pie network के बाहर की जो अपने payment विखलकों में pie को शामिल करने में सक्षम है. pie app को pie interface में होस्ट किया जाएगा. उधारन के तोर पर facebook app, messenger app या wechat mini program जैसे pie apps भी होंगे. pie interface के बीतर होस्ट किया जाने वाले संभवित pie apps की कुछ category में pie की financial service apps भी शामिल है. इसको ऐसे समझें कि लोग pie की loan दे सकते हैं. जिस पर ब्याज मिलेगा. लोग pie की loan ले सकेंगे. pie से insurance ले सकेंगे. pie का credit card भी हो सकता है. तो ये ऐसे application है जिससे pioneers decentralized finance की उबरती दुनिया में प्रवेश करेंगे. और हमने पहले ही developers से ऐसी app बनाने के लिए बात की है. ताकि pioneers अपने pie से real estate के साथ साथ Apple, Google जैसी कंपन पे ऐसे apps हो सकते हैं. जिससे लोग pie के लेंदेन कर सकेंगे. इनका WhatsApp और Messenger जैसी advanced chat system बनाने का भी प्लान है. और भी एक अलग category pie marketplace है. इस pie marketplace category में ऐसे app होंगे जिसमें लोग Amazon, Tawbao, Airbnb और Uber जैसी website पर अपने goods और services का आदान प्रदान कर सकेंगे. आजकल ऐसे भी गेम्स बन रहे हैं जिसमें लोग पैसो से गेम के अंदर गेम की चीज़ें करीते हैं. pie game category में भी गेम्स बनेंगे जिसमें दुसरे गेम्स की तरह लोग गेम खेल कर earning कर सकेंगे और गेम में pie खर्च करके गेम के character या accessories भी खरिच सकेंगे. pie payment में एक QR code सिस्टम भी शामिल है जिससे local retailers आसान इसे payment accept कर सकेंगे. वे अपनी नीजी website पर pie payment का button भी रख सकेंगे और कौन जानता है शायद Amazon भी भविशय में अपने website पर pie से payment वाला button भी रख दें. आये बात करते हैं कि हम apps platform को कैसे लागू करेंगे. हम उन application पर पहले द्यान देंगे जो सीधे pie network पर बनाए जाएंगे. यानि Google App Store की तरह pie apps platform पर. जब हम pie apps platform के माध्यम से एक मजबूत और व्यवहारू pie ecosystem बना लेंगे तभी हम दूसरी industry को आकरशित कर पाएंगे. pie payment वाला system काम करें और ऐसे एक के बाद एक सारी industries pie network से connect हो सकें. pie app platform पर लिस्टेड होने के लिए उन सभी app की गुणवत्ता और विश्वोशन यता प्राप्त करने के लिए pie community उन apps का परिक्षण और टेस्टिंग करेंगी. थर्ड पार्टी डेवलोफपर्स के लिए आविदन प्रक्रिया होगी. एक एप से दूसरे एप में होने वाले pie के लेंदेन सुरक्सित और सही तरीके से हो उसका टेस्टिंग होगा. इसका मतलब है कि जब तक हम real goods and services के lending को बढ़ावा देने वाले इस platform में इसके दुरूपयोग को रोकने के लिए आवशक सुरक्सा बना लें, तब तक हम third party developers के enrollment process को slow रखेंगे. हम pie day के बाद KYC process को बढ़ाएंगे, क्योंकि दूसरे pie programs में भाग लेने के लिए KYC जरूरी होगा. KYC होने से pie network में selection होने की संभावना बढ़ जाएगी, इससे pie apps platform में अधिक app launch होंगे. pie network में nodes को चलाने के लिए pioneers का KYC होना भी आवशक होगा. हम अपने अगले वीडियो में network node के बारे में बात करेंगे, और ये भी बताएंगे कि pie के लिए क्यों महत्तो पुरुणा है. तो दोस्तों उम्मीद है कि pie network की core team ने pie app store के बारे में जो बताया, उसकी थोड़ी बहुत जानकारी मिली होंगी. तो नया नया जानते रहें और मेटा मित्र से जुड़े रहें. मेरा मित्रा मेटा मित्रा जाए हिन जाए भारत.